नमस्कार, राम राम। मैं आप सभी का आपके अपने परिवार में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज अपनी क्लास की शुरुआत एक मोटिवेशन कोड के साथ करते हैं। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, एक दिन मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा, मिलने का मजा भी आएगा। पुणे में आप सभी का आपके अपने परिवार में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों दोस्तों अगर आप भी अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल यानी आपके परिवार से नहीं जुड़े हो तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइबर बटन दिया, उस पर क्लिक करके अपने परिवार से जुड़े। इसके अंदर हम राजस्थान के संपूर्ण जीके के अंदर, जिसके अंदर हम राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान के भूगोल और राजस्थान के इतिहास के अंदर विस्तार से यानी डीपली से हम उसके ऊपर क्या कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं। जिसके अंदर हम बात करते हैं राजस्थान के भूगोल के ऊपर, इतिहास के ऊपर, हम कला संस्कृति पर। और आज हमारी जो क्लास है वो वो है राजस्थान के भूगोल के अंदर। <clears throat> राजस्थान के भूगोल के अंदर मित्रों हमारी चर्चा जारी थी राजस्थान की नदियों के ऊपर यानी राजस्थान के अपवाह तंत्र के ऊपर। राजस्थान के अपवाह तंत्र के ऊपर हमने बात की और उसको हमने तीन भागों के अंदर बांटा, अरब सागरीय अपवाह तंत्र, आंतरिक अपवाह तंत्र एवं बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र। जिसके अंदर हमने बात की थी सर्वप्रथम आंतरिक अपवाह तंत्र के ऊपर कि आंतरिक अपवाह तंत्र यानी वह नदी जिसका जल, जिसका उद्गम स्थल निश्चित है लेकिन विलय स्थान निश्चित नहीं है। यानी ऐसे भी कह सकते हैं वह नदी जिसका, वह नदी जो अपना जल समुद्र या महासागर के अंदर न ले जाती है वह वो नदी कौन सी कहलाती है, आंतरिक प्रवाह नदी। और राजस्थान के अंदर जो सर्वाधिक जो तंत्र पाया जाता है यानी सर्वाधिक जो प्रवाह तंत्र पाया जा, पाया जाता है वो आंतरिक अपवाह तंत्र है। उसके बाद हमने इस आंतरिक आंतरिक अपवाह तंत्र की की कि आंतरिक अपवाह तंत्र की जो सबसे बड़ी नदी है उस नदी का क्या नाम है, घग्गर नदी। हम पूर्णतः आंतरिक प्रवाह की सबसे बड़ी नदी कहे तो कांतली नदी है। हमने बात की आंतरिक प्रवाह तंत्र की नदियों के ऊपर। हमारी चर्चा जारी थी राजस्थान के और राजस्थान राजस्थान के भूगोल के ऊपर, भूगोल के ऊपर, भूगोल के ऊपर हमारी चर्चा जारी थी। उसके अंदर जो हमारा टॉपिक था उस टॉपिक का नाम क्या था, राजस्थान की नदियां। नदियों वाले टॉपिक के ऊपर हम चर्चा कर रहे थे और इस नदी नदियां को हमने कितने भागों के अंदर बांटा था, तीन भागों के अंदर बांटा था। आंतरिक अपवाह तंत्र, बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र, उसके बाद में अरब अरब सागरीय अपवाह तंत्र। उसके अंदर हमने बात कर ली थी सर्वप्रथम आंतरिक अपवाह तंत्र के ऊपर। आंतरिक अपवाह तंत्र के ऊपर हमने जो नदियां पढ़ी उस नदियों की पुनः ट्रिक के बारे में बात करते हैं, कौन कौन सी नदियां थी। हमने बात की काकासा, एक ट्रिक हमने बनाई थी काकासा आज आज मैं आज मैं रु घ ख रुगख गांव गांव गया। क्या है? आ काका सा आज मैं रुगख गांव गया। का से हो जाएगा हमारा कांतली नदी, कांतली नदी जो आंतरिक प्रवाह की, जो पूर्णतः आंतरिक प्रवाह की सबसे बड़ी नदी है, जिसका उद्गम स्थल खंडेला की पहाड़ियाँ सीकर से होता है और जिसका प्रवाह क्षेत्र क्या कहलाता है? तोरावाटी कहलाता है। उसके बाद का से आएगी काकनिया नदी, काकनिया नदी या मसूदरी नदी, काकनिया नदी या मसूदरी नदी जो कहाँ से निकलती है? मोटेला पहाड़ी, मोटोड़ा की पहाड़ियाँ वह कहाँ पर पड़ती है? जैसलमेर के अंदर पड़ती है। सात से हमारी हो जाएगी, सात से हो जाएगी हमारे साबी नदी, साबी नदी। उसके बाद साबी नदी कहाँ से निकलती है? हमने बात की थी, साबी नदी निकलती है वो सेवर की पहाड़ियाँ से निकलती है। और सेवर की पहाड़ियाँ कहाँ पर पड़ती है? सेवर की पहाड़ियाँ भरतपुर में पड़ती है। उसके बाद उसके बाद हमने बात की थी ज से, ज से हमने बात की थी, ज से हमारी कौन सी नदी हो जाएगी? ज से हमने बात की थी, ज से हमारी हो जाएगी। उसके बाद हमने बात की मेंथा नदी, मेंथा नदी, मेंथा नदी, र से रूपनगढ़ नदी, रूपनगढ़ नदी और रूपारेल नदी, रूपारेल, अच्छा ये ज वाला साइलेंट है, और रूपारेल नदी, रूप रूपा रूपा रेल नदी, घ से घग्गर नदी, ख से खारी नदी और ख से खंडेला नदी। खंडेला नदी, ये दो नदियां कहाँ पर गिरती है? सांभर झील के अंदर गिरती है। और गांव गांव गया और ये हमारे क्या है? साइलेंट। तो ये थी हमारी आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियां, जिसके अंदर हमने बात की इस आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियों के बारे में। तो आज आंतरिक अपवाह तंत्र का हमारा टॉपिक समाप्त हो गया। इससे पहले हमने कल बात की थी साबी नदी के ऊपर कि साबी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से होता है। साबी नदी का उद्गम स्थल होता है सेवर की पहाड़ियाँ। सेवर की पहाड़ियाँ कहाँ पर पड़ती है? सेवर की पहाड़ियाँ पड़ती है हमारी सीकर के अंदर। किस कहाँ किसके अंदर पड़ती है? सीकर के अंदर पड़ती, क्या यार, सीकर की पहाड़ी पड़ती है हमारी जयपुर के अंदर। सीकर की पहाड़ी जयपुर के अंदर इस नदी का उद्गम स्थल होता है और ये नदी जयपुर से अलवर, अलवर के बाद में ये अपना जल ले जाती है नफसगढ़ झील, जो कहाँ पर पड़ती है? जो पड़ती है हरियाणा के अंदर, हरियाणा के अंदर पड़ती है। उससे आगे बात की ये नदी एन एच आठ के सापेक्ष चलती है। उससे आगे हम इसके, उससे आगे मैंने बात की रूपारेल नदी के ऊपर। किसके ऊपर बात की हमने? रूपारेल नदी के ऊपर बात की कि रूपारेल नदी का उद्गम स्थल उदयनाथ की पहाड़ियाँ, उदयनाथ की पहाड़ियाँ कहाँ पर पड़ती है? अलवर के अंदर पड़ती है। उदयनाथ की पहाड़ियाँ कहाँ पर पड़ती है? अलवर के अंदर पड़ती है। यहाँ से इस नदी का क्या होता है सर? उद्गम स्थल होता है। उसके बाद मैंने बात की ये नदी अपना जल, रूपारेल नदी ये अपना जल मोती सागर झील के अंदर ले जाता है। हमने बात की कि मोती सागर झील से एक नहर निकाली गई है जिसका नाम है सुजान गंगा। कौन सी गंगा? सुजान गंगा। और सुजान गंगा से जो भरतपुर दुर्ग के चारों तरफ जो जो खाई बनाई गई है उस खाई के अंदर रूपारेल नदी से क्या जाया जाता है, क्या भेजा जाता है, पानी भेजा जाया जाता है। और मोती झील को भरतपुर की लाइफ लाइन या जीवन रेखा कहते हैं। ये मैंने बात की का रूपारेल के बारे में। और रूपारेल से आगे हमें बात करते हैं जिस नदी का नाम है, जो सबसे बड़ी नदी है, उस नदी का नाम है, कौन सी नदी है हमारी, लूनी नदी। तो हम बात करते हैं राजस्थान के दूसरे अपवाह तंत्र के ऊपर, और राजस्थान का दूसरा अपवाह तंत्र है जिसका क्या नाम है, जिसका नाम है अरब सागरीय अपवाह तंत्र। कौन सा? अरब सागरीय अपवाह तंत्र। अरब अरब सागरीय अपवाह तंत्र, अरब सागर, अरब सागरीय, सागर, सागरीय अपवाह तंत्र, अपवाह तंत्र। कौन सा तंत्र सर? अरब सागरीय अपवाह तंत्र। अरब सागरीय अपवाह तंत्र यानी वह नदी जो अपना जल अरब सागर के अंदर ले जाती है, वो कौन सी? अरब सागर कहाँ पड़ता है? जो यहाँ पर जो अपना जल ले जाती है, इस साइड में जो अपना जल ले जाती है, वो कौन सी नदी है हमारी? कौन सी नदी है? वो नदी है अरब सागरीय, अरब सागरीय अपवाह तंत्र के अंदर आएगी, जो अपना जल अरब सागर के अंदर ले जाती है। तो अरब सागर के अंदर जो सबसे बड़ी नदी आती है, जो अरब सागर के अंदर जो जल ले जाती है, जो राजस्थान की सबसे बड़ी नदी है, जिसका नाम है लूनी नदी। कौन सी नदी है? लूनी नदी। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी नदी है जिसका नाम है लूनी नदी, और लूनी के ऊपर आज हम क्या करेंगे, पीएचडी करेंगे। पीएचडी यानी लूनी से संबंधित जो भी आज तक एग्जाम के अंदर पूछा गया है, जो भी पूछे जाने की संभावना है, लूनी से संबंधित एक एक पॉइंट हम पढ़ेंगे, एक एक पॉइंट यहाँ पर पढ़ेंगे। तो एक बड़ा सा डायग्राम बना लेते हैं यहाँ पर, फिर इस लूनी को हम धीरे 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 क्या करते हैं, लूनी को हम समझते हैं। यहाँ एक पहाड़ पड़ता है, जिस पहाड़ का क्या नाम है, यहाँ पर एक पहाड़ पड़ता है, यहाँ पर एक पहाड़ी बना लेते हैं, जिस पहाड़ी का क्या नाम है, जिस पहाड़ी का नाम है नाग पहाड़। नाग पहाड़, नाग पहाड़ सर कहाँ पर पड़ता है? नाग पहाड़ पड़ता है अजमेर के अंदर। कहाँ पर पड़ता है सर? अजमेर के। यहाँ से एक सर नदी निकलती है, जिस नदी का क्या नाम है, जिस नदी का नाम है सागरमती। सागरमती कौन सा नाम है सर? सागरमती। सर आप तो कहेंगे सर सागरमती, यहाँ से आप लूनी निकलना चाह, लूनी नदी की बात कर रहे हो और सा, सागरमती नदी कहाँ से आएगी? रुको जरा सब्र करो, अभी बताता हूँ। उससे आगे यहाँ एक पहाड़ियाँ पड़ती है, पुष्कर की पहाड़ियाँ। पुष्कर की पहाड़ियाँ, पुष्कर की पहाड़ियाँ कहाँ पर है? पुष्कर की पहाड़ियाँ, पुष्कर की का पहाड़ियाँ पुष्कर में पड़ती है। पुष्कर की पहाड़ियाँ पुष्कर, पुष्कर के अंदर पड़ती है। पुष्कर कहाँ पड़ता है? अजमेर के अंदर पड़ता है। तो यहाँ से एक नदी निकलती है, यहाँ से एक नदी निकलती है और ये नदी आकर इस नदी के अंदर मिलती है। इसका नाम क्या है? सरस्वती नदी। सरस्वती नदी कौन सी नदी है सर? सरस्वती नदी। ये सागरमती नदी और सरस्वती नदी किस स्थान पर मिलती है? किस स्थान पे? गोविंदगढ़ पर मिलती है। गोविंदगढ़ गढ़ पर मिलती है। गोविंदगढ़ कहाँ पर पड़ता है? गोविंदगढ़ पड़ता है सर अजमेर के अंदर। कहाँ पड़ता है? अजमेर के अंदर ये ये नदी आकर मिलती है। जब ये दोनों गोविंदगढ़ में आकर मिल जाती है, इसके बाद इसका नाम पड़ता है लूनी नदी। क्या पड़ता है? लूनी नदी। इसके बाद यहाँ पर इस नदी का नाम पड़ जाता है लूनी नदी। कहाँ पर पड़ता है पूछा गया है तो गोविंदगढ़ के अंदर, गोविंदगढ़ के अंदर इस नदी का नाम पड़ जाता है। पूछा गया कि लूनी नदी का उद्गम जो प्रारंभिक नाम होता है वो नाम क्या है? वो नाम क्या है? सागरमती। सागरमती, सागरमती है। लेकिन धीरे सागरमती नागपाड़ से निकलती है और एक पुष्कर की पहाड़ियों से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सरस्वती नदी। और सरस्वती और सागरमत सागरमती नदी गोविंदगढ़ नामक स्थान अजमेर के अंदर मिल जाती है और मिल जाने के बाद में इसका नाम क्या पड़ जाता है? लूनी पड़ जाता है। इसका बहाव क्षेत्र देख लें, अजमेर, अजमेर के बाद आता है हमारा नागौर, नागौर के बाद आता है पाली, पाली के बाद आता है जोधपुर, जोधपुर के बाद आता है बाड़मेर, बाड़मेर के बाद आता है जालौर। यानी छह जिलों के अंदर बहती है। एक दो तीन चार पाँच छः। कौन सा हो गया हमारा? छह जिले हो गए हैं। कितने जिले हो गए हैं? छह जिले हो गई है। आगे बात करते हैं इस नदी की। ये जो यहाँ पर जोधपुर के अंदर एक बांध बना है जिस बांध का नाम है जसवंत सागर या पिचियाई बांध। जसवंत सागर, जसवंत सागर बांध या पिचियाई बांध, या क्या कहते हैं? पी च पिचियाई बांध, पिचियाई बांध कहते हैं। क्या कहते हैं? पी ची या पिचियाई, पिचियाई बांध कहते हैं। क्या कहते हैं? कहाँ पर बना है? जसवंतगढ़ कहाँ पर पड़ता है? जोधपुर के अंदर एक बांध बना है जिसका बांध है, जिस बांध का क्या नाम है, जिस जिस बांध का क्या नाम है? जसवंत सागर बांध। एक नाकोड़ा बांध बना है। नाकोड़ा कहाँ पर पड़ता है सर? नाकोड़ा बाड़मेर में एक बांध बना है जिसका नाम है क्या है? नाकोड़ा। और नाकोड़ा कहाँ पर पड़ता है? बाड़मेर के अंदर पड़ता है। तो लूनी नदी पर जो दो प्रमुख बांध है उस बांध का नाम है पिचियाई बांध और दूसरा कौन सा बांध है? दूसरा बांध है नाकोड़ा बांध, जो कहाँ पर पड़ता है? बाड़मेर के अंदर पड़ता है। तो ये थी लूनी नदी की, जो लूनी नदी के ऊपर जो महत्वपूर्ण बांध बने हुए दो ही बांध है। उससे आगे बात करते हैं, यहाँ से एक नदी निकलती है जिस नदी का क्या नाम है? जोजड़ी नदी है। जोजड़ी नदी। यहाँ से एक नदी निकलती है, कहाँ से निकलती है सर? नागौर से निकलती है। कहाँ से निकलती है? पाटुला, पाटुलो, पाटुलो, पाटलू, पाटो, पाटलू नागौर से निकलती है। पोट, पोटलू नागौर से एक नदी निकलती है। पोटलू नागौर से एक नदी निकलती है जिसका नाम है जोजड़ी, जोजड़ी, जोजड़ी नदी, जोजड़ी नदी।
नदी का बहाव क्षेत्र ऐसे होता है, ये जा रही है तो इसका बायां कौन सा हो जाएगा? बायां हो जाएगा, ये वाला बायां और ये वाला दायां, ये वाला बायां और ये वाला दायां हो जाएगा। जैसे आप नदी के प्रवाह के ऊपर, जैसे नदी का किस प्रकार प्रवाह प्रवाह हो रहा है, उस प्रवाह के ऊपर आप प्रवाह के पास जाकर देखोगे तो कैसे जैसे ये नदी चल रही है तो इस नदी की जिस प्रवाह दिशा के ऊपर मेरा मुख है तो मेरा दायां कौन सा हो जाएगा? मेरा दायां ये हो जाएगा, दाईं ओर ये हो जाएगा तो बाईं ओर ये हो जाएगा। तो लूनी की एकमात्र दाईं ओर से मिलने वाली नदी कौन सी है? जोजड़ी नदी है। पूछा गया कई बार, कई बार पूछा गया कि लूनी की एकमात्र नदी जो दाईं ओर से लूनी के अंदर मिलती है तो कौन सी नदी है? जोजड़ी। कहाँ पर मिलती है ये नदी? ये ये इस नदी का जो विलय होता है, ये विलय होता है खेतड़ी, जो खेतड़ी यहाँ से ये नदी आती है, धीरे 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 ये नदी ये नदी आती है जिस नदी का नाम है जोजड़ी। और ये लूनी के अंदर कहाँ पर मिलती है? जोधपुर के अंदर मिलती है। लूनी के अंदर ये नदी कहाँ पर मिलती है? जोधपुर के अंदर आके ये नदी नदी इसके अंदर मिल जाती है। जोधपुर के अंदर खेजड़ली गांव, जहां पर क्या मिलता है? विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला लगता है। विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला लगता है, कहां पर लगता है? खेजड़ली जोधपुर के अंदर लग लगता है। और खेजड़ली जोधपुर के अंदर यहाँ पर एकमात्र लूनी की दाईं ओर से मिलने वाली नदी जोजड़ी आकर मिलती है। उसके बाद में उसके बाद में यहाँ पर एक नदी आती है पाली से, जिस नदी का नाम है बांडी नदी। पाली के अंदर इसके ऊपर हिमावास बांध बना है जिस नदी पर, उस नदी का नाम है बांडी नदी। कौन सी नदी है? बांडी नदी। बांडी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? बांडी नदी का उद्गम होता है हेमावास पाली से होता है। कहाँ से होता है? हेमावास पाली से होता है। हेमावास पाली से होता है, हेमावास पाली से होता है। और इसके ऊपर एक बांध बना है जिस बांध का नाम है हेमावास, हेमावास बांध। कौन सी नदी है? बांडी नदी है। और बांडी नदी के ऊपर एक बांध बना है जिस बांध का नाम है हेमावास। और ये नदी कहाँ से निकलती है? ये नदी निकलती है हेमावास से और मिलती कहाँ पर जाकर है? ये नदी हेमावास से निकलती है और पाली के पास, पाली के पास ये लूनी के अंदर विलय हो जाती है। पाली में ये लूनी के अंदर विलय हो जाती है। उसके बाद में एक नदी आती है जिस नदी का नाम है सुकड़ी नदी। छुकड़ी नदी कौन सी नदी है? छुकड़ी नदी है। कौन सी नदी है? छुकड़ी नदी है। छुकड़ी नदी है जो कहाँ से आती है? सुकड़ी नदी है। छुकड़ी नदी है, छुकड़ी नदी आती है सर देसूरी की नाल पाली से आती है। देसु देसूरी की नाल, देसूरी की पाल, सॉरी देसूरी की पाल, देसूरी की पाल कहाँ पर पड़ता है? पाली से एक नदी निकलती है जिस नदी का नाम है सुकड़ी नदी। सुकड़ी नदी कौन सी नदी सर? सुकड़ी नदी है। सुकड़ी नदी है जो कहाँ पर मिलती है? पाली, बाड़मेर के अंदर समदड़ी नामक स्थान पर लूनी के अंदर मिलती है। बाड़मेर में समदड़ी नामक स्थान पर लूनी के अंदर मिल जाती है, लूनी के अंदर मिल जाती है। और इस नदी पर एक बांध बना है जिस जिसका नाम है बांकली बांध। कौन सा बांध? बांकली बांध, बांकली बांध, बांकली बांध बना है। उसके बाद में, उसके बाद में एक नदी आती है जिसका नाम है जवाई, जवाई नदी। जवाई नदी जो बाड़मेर के अंदर विलय हो जाती है। जो नदी, जो नदी कहाँ पर विलय हो जाती है? जो नदी गुड़ा बाड़मेर के अंदर विलय हो जाती है। और कहाँ से निकलती है? गोरैया की पहाड़ी। गोरैया की पहाड़ी कहाँ पर पड़ती है? पाली से पड़ती है। पाली के, पाली में पड़ती है। इस पहाड़ी का नाम है गोरिया। गोरिया स्थान पड़ता है पाली में, जिस नदी का नाम क्या होता है? जवाई नदी। जवाई नदी। और जवाई नदी पर एक बांध बना है जिसका नाम है जवाई बांध, जवाई बांध, जवाई बांध। तो ये नदी निकली, जवाई नदी निकली। कौन सी नदी? जवाई नदी। और इसी जवाई बांध, जवाई, जवाई बांध पर एक परियोजना चलती है जिसका नाम है सही परियोजना। कौन सी परियोजना है? सही परियोजना। जवाई बांध पर एक परियोजना चलती है जिस परियोजना का नाम क्या है? सही परियोजना। उसके बाद में एक नदी आती है जसवंतपुरा की पहाड़ियां जालोर से निकलती है, जिस नदी का नाम क्या है? जसवंतपुरा। यहाँ तक तो आपको दिखेगा ही नहीं, यहाँ तक तो आपको दिखो, दिखेगा ही नहीं। जसवंतपुरा की पहाड़ियां, जसवंतपुरा की पहाड़ियां से एक नदी निकलती है जिस पहाड़िया का क्या, जिस पहाड़िया का नाम, जिस पहाड़िया का नाम है जसवंतपुरा की पहाड़िया से एक नदी निकलती है जिस नदी का नाम है, यहाँ पर आपको दिखेगा नहीं, जसवंतपुरा की पहाड़िया से एक नदी निकलती है। मैं यहाँ पर रखता हूँ, यहाँ पर जसवंतपुरा की सबसे नीची है जो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ये देसूरी की नाल, यहाँ से एक नदी निकलती है, ये गोरिया स्थान में यहाँ पर लिखता हूँ गोरिया, पाली से एक नदी निकलती है जिसका नाम है कौन सी नदी? जवाई नदी। लेकिन जसवंतपुरा की पहाड़ियाँ ज जसवंतपुरा की पहाड़ियाँ जसवंतपुरा पाली से, सॉरी जसवंतपुरा जालोर से निकलती है, जालोर से निकलती है, जालोर से। जसवंतपुरा की पहाड़ियाँ जालोर से एक नदी निकलती है जिस नदी का नाम क्या है? जिस नदी का नाम है साबी, सागी नदी। क्या है? सागी नदी। सागी नदी निकलती है, कहाँ से निकलती है? जसवंतपुरा की पहाड़ियाँ से निकलती है। कहाँ से निकलती है? जसवंतपुरा की पहाड़ियाँ से एक नदी निकलती है जिस नदी का नाम क्या है? सागी नदी है, सागी नदी है। तो ये दिख रहा है आपको, हाँ अब दिख रहा है जसवंतपुरा की पहाड़िया से सागी नदी निकलती है। यहाँ देखो, यहाँ पर जसवंतपुरा लिखा है ना, इस जसवंतपुरा के नीचे जस्ट लिखा है सागी नदी। यहाँ पर देखो इस लूनी की नदी है एक सागी नदी, जो कहाँ पर मिलती है? जालोर के अंदर आकर लूनी नदी के अंदर मिल जाती है। कहाँ पर मिल जाती है सर? लूनी नदी के अंदर मिल जाती है। और लूनी नदी का जो अंतिम स्थान होता है वो खंबात की खाड़ी, कच्छ का रण, कच्छ का रण में अपना कहाँ क्या करती है? जल का विलय करती है। कच्छ का रण कहाँ पर पड़ता है? गुजरात के अंदर, जहां पर अपना जल का विलय करता है। पुनः एक बार इस डायग्राम को मैं पुनः ध्यानपूर्वक आप सभी को पढ़ाता हूं। देखो, पहली बात करी हमने नागपाड़। नागपाड़ अजमेर से एक नदी निकलती है जिस नदी का नाम है सागरमती। और यहाँ पुष्कर की पहाड़ियां से एक नदी निकलती है सर, जिस नदी का क्या नाम है? सरस्वती नदी। और ये दोनों सागरमती और सरस्वती नदी ये आकर एक स्थान पर मिलती है जिस स्थान का नाम क्या है सर? गोविंदगढ़ है। क्या है सर? गोविंदगढ़ है। और अज गोविंदगढ़ अजमेर के अंदर ये मिल जाते हैं। मिल जाने के बाद इस नदी का नाम पड़ जाता है, इस दो नदियों का नाम पड़ जाता है लूनी नदी। कौन सा? लूनी नदी। तो लूनी नदी का देखा, लूनी नदी यहाँ से आती है। इस नदी लूनी नदी का जो अंतिम स्थान देखा वो कस का रण या खंबात की खाड़ी। उससे आगे हमने बात की कि लूनी नदी का प्रवाह क्षेत्र, जो ये नदी है लूनी नदी, इस लूनी नदी का प्रवाह क्षेत्र अजमेर, अजमेर के बाद नागौर, नागौर के बाद पाली, पाली के बाद जोधपुर, जोधपुर के बाद बाड़मेर, बाड़मेर के बाद जालोर। उसके बाद में इस नदी के ऊपर जो बांध बने उस बांध के बांध के ऊपर हमने बात की, एक बांध बना है जोधपुर के अंदर जसवंत सागर बांध, जिसे पिचियाई बांध कहते हैं। उसके बाद में बाड़मेर के अंदर एक बांध बना है जिस बांध को क्या कहते हैं? नाकोड़ा बांध कहते हैं। उससे आगे इस एकमात्र इसकी दाईं ओर से मिलने वाली सहायक नदी जोजड़ी नदी है। कौन सी नदी है सर? जोजड़ी नदी है। कौन सी नदी है? जोजड़ी नदी, जो कहां से मिल को जो पोटलू नागौर से आती है और पाली में ये इसके अंदर मिल, सॉरी जोधपुर में ये इसके अंदर मिल जाती है, मिल जाती है, मिल जाती। उसके ऊपर हम उससे आगे मैंने बात की, ये बाईं ओर से मिलने वाली इसकी नदियां, पहली नदी है जिस नदी का नाम है बांडी नदी, जो हिमावास की पहाड़ियां या हिमावास से निकलती है, हिमावास से निकलती है और ये हिमावास से निकलती है और ये किस स्थान पर आकर मिल जाती है? ये मिल जाती है हमारी पाली के बांडी नदी पाली के अंदर हिमावास से निकलती है और पाली के अंदर ये इसका विलय हो जाता है। उसके बाद देसूरी की पाल से पाली से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सुकड़ी नदी। सुकड़ी नदी पर बांकली बांध बना हुआ है और ये बाड़मेर के अंदर आकर इसका विलय होता है। उसके बाद में गोर गोरिया की पहाड़ी पाली से नदी निकलती है जिसका नाम है जवाई, और इस पर जवाई बांध बना हुआ है और जवाई बांध पर सही परियोजना सही परियोजना संचालित है और ये बाड़मेर के अंदर मिल जाती है। उसके बाद में जसवंतपुरा की पहाड़ियाँ जालोर से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सागी नदी, और ये सागी नदी अपना जल लाकर बाल जालोर के अंदर ये नदी अपना जल ले जाकर लूनी नदी के अंदर, लूनी नदी के अंदर क्या करती है, विलय करती है। तो ये थी लूनी नदी का डायग्राम। उससे आगे हम बात करते हैं लूनी नदी की थ्योरी लिखते हैं। हम क्या लिखते हैं, लूनी नदी की थ्योरी किस प्रकार एग्जाम के अंदर प्रश्न पूछे जाते हैं उसके बारे में हम बात करते हैं। आशा करता हूं कि लूनी नदी आपको अच्छे से याद, अच्छे से समझ में आई होगी, अच्छे से समझ में आई होगी। अब हम बात करते हैं लूनी नदी के, अब हम बात करते हैं लूनी नदी के क्या, किस पर बात करते हैं, लूनी नदी के थ्योरी पर बात करते हैं। यानी लूनी नदी को हम नोट्स बनाते हैं, लूनी नदी के नोट्स बनाते हैं। पहले हम बात करते हैं कि लूनी नदी को कालिदास ने, लूनी नदी को कालिदास ने अंतःशैली, कालिदास ने, कालिदास ने लूनी नदी को अंतसलीला कहा था, अंतसलीला कहा। क्या कहा सर? अंतसलीला कहा। लूनी नदी को कालिदास ने अंतसलीला कहा। उसके बाद में इस नदी का उद्गम स्थल देख लेते हैं। उद्गम स्थल, उद्गम स्थल कहाँ पर होता है? नाग पहाड़ अजमेर से होता है, पहाड़ अजमेर से होता है। कहाँ से होता है सर? अजमेर से। प्रारंभिक नाम क्या होता है इसका? प्रारंभिक, प्रारंभिक नाम, प्रारंभिक नाम होता है, प्रारंभिक नाम हमको दो, दो देखने को मिलती है। प्रारंभिक नाम सागर, सागरमती। क्या होता है सर? सागरमती। अगर एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिले, एग्जाम के अंदर आप, आपको एक ही नाम देखने को मिलेगा जो यानी लूनी नदी का कई बार पूछा गया है कि लूनी नदी का प्रारंभिक नाम कौन सा है? सागरमती। लूनी नदी नामकरण कहाँ होता है? लूनी नामकरण होता है, लूनी नामकरण गोविंद, गोविंदगढ़ में होता है। गोविंदगढ़, और गोविंदगढ़ कहाँ पर पड़ता है? अजमेर के अंदर पड़ता है। अजमेर, अजमेर के अंदर पड़ता है, अजमेर के अंदर पड़ता है। यहाँ पर दो नदियाँ आकर मिलती है, जिस नदिया का नाम है सागरमती, सागरमती, और यहाँ से एक नदी आती है जिस नदी का नाम है सरस्वती, सरस्वती नदी। ये नदी दो, इस नदी के इस दो जो धारा है, इस धारा की जो संयुक्त धारा को क्या कहते हैं? लूनी नदी कहते हैं। उससे आगे इसका बहाव क्षेत्र की बात करें तो इसका बहाव क्षेत्र कहाँ का है, यानी किन किन जिलों के अंदर ये बहाव बहाव क्षेत्र, बहाव क्षेत्र तो बात करें तो सर्वप्रथम आएगा हमारा अजमेर, क्यों अजमेर से निकलती है। उसके बाद में आएगा सर नागौर, नागौर के बाद आएगा सर पाली, पाली के बाद आएगा जोधपुर, जोधपुर के बाद आ जाएगा बाड़मेर, बाड़मेर के बाद आ जाएगा जालोर। यानी छह जिलों के अंदर प्रवाहित होने वाली नदी कौन सी है? लूनी। उसके बाद में इसका विलय, विलय कच्छ का, अच्छा सॉरी क्या, कच्छ कारण, कच्छ का अरण, कच्छ का रण कहाँ पर है? गुजरात में, गुजरात में, गुजरात में कच्छ का रण गुजरात में विलय होता है। कच्छ का रण गुजरात के अंदर इसका क्या होता है सर? विलय होता है। कच्छ का रण गुजरात के अंदर विलय होता है। उसके बाद में बात करें तो इस नदी के ऊपर दो बांध बने हुए हैं, दो बांधों के ऊपर चर्चा कर ले। बांध कौन कौन से? एक तो बांध बना है पिचियाए बांध, पिचियाए बांध कौन सा बांध है? पी ची याय बांध, जिसे क्या कहते हैं? जसवंत सागर बांध कहते हैं। क्या कहते हैं? जसवंत सागर, जसवंत सागर बांध कहाँ पर बना है सर? जोधपुर के अंदर बना है, जोधपुर के अंदर बना है, जोधपुर के अंदर बना है, जोधपुर के अंदर ये बांध बना है, जिस बांध का नाम जसवंत सागर बांध है, जसवंत सागर बांध है। और उसके बाद में एक और बांध आता है जिसका नाम है नाकोड़ा बांध। नाकोड़ा बांध कहाँ पर पड़ता है? नाकोड़ा बांध, नाकोड़ा बांध पड़ता है बाड़मेर के अंदर। कहाँ पड़ता है? बाड़, बाड़मेर के अंदर पड़ता है। तो इसी नूनी नदी, नूनी नदी को काली, कालिदास ने अंत सलीला कहा है। उद्गम नागपाड़ अजमेर से होता है। प्रारंभिक नाम सागरमती होता है। उसके बाद लूनी नामकरण कहाँ होता है? गोविंदगढ़ में होता है। दो नदियां आकर मिल, मिलती है, सागरमती और उसके बाद एक सरस्वती नदी। बहाव क्षेत्र अजमेर, नागौर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर, जालोर है। विलय कहाँ होता है? कसकारण गुजरात में होता है। बांध पिचाई बांध, जसवंत सागर बांध जिसे कहते हैं जोधपुर में। नामकरण कौन कौन सा है? सॉरी, नाकोड़ा बांध इस नदी पर भी बना हुआ है। नाकोड़ा बांध कहाँ पर है? बाड़मेर के अंदर है। उससे आगे बात करते हैं इस नदी के ऊपर जो महत्वपूर्ण स्थान बसे हैं उस स्थानों के बारे में जानकारी लेते हैं। इस नदी के ऊपर जो स्थान बसे हैं उस स्थानों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं कि लूनी नदी पर कौन कौन से महत्वपूर्ण स्थान बचे हुए हैं। पहला स्थान है, पहला स्थान है जिसका नाम है तलवाड़ा। तलवाड़ा, तलवाड़ा, तलवाड़ा जहाँ पर मल्लीनाथ जी पच्चू मेला लगता है। तलवाड़ा बाड़मेर में, जहाँ पर मल्लीनाथ नाथ जी का क्या लगता है? मेला लगता है। मल्लीनाथ जी का मेला लगता है। मल, मल्लीनाथ जी जिसने कुंडा पंथ की स्थापना की, कुंडा कुंडा पंथ की क्या की स्थापना की? मल्लीनाथ जी जिसने कुंडा पंथ की स्थापना की। पत्नी का नाम रूपा, और इसी पत्नी का नाम रूपा देवी, जिस इसी जो मल्लीनाथ जी के मंदिर के पास ही मंदिर बनाए। महत्वपूर्ण है कि कुंडा पंथ की स्थापना किसने की थी? मल्लीनाथ जी ने की थी। उससे आगे वो और एक महत्वपूर्ण स्थान बताया जिसका नाम है बालोतरा। बालोतरा तो कई बार एग्जाम के अंदर पूछा गया। बालोतरा कौन सा सर? बालोतरा। बालोतरा कहाँ पर पड़ता है सर? बाड़मेर के अंदर पड़ता है। बालोतरा बाड़मेर के अंदर पड़ता है। क्यों बा, बाड़मेर बालोतरा क्यों पर, प्रसिद्ध है? क्योंकि लूनी नदी का पानी बालोतरा तक मीठा होता है, मीठा होता है, लेकिन यहाँ से यहाँ से आगे नदी का पानी खारा हो जाता है। क्या हो जाता है? खारा हो जाता है। क्योंकि रीजन क्यों है? क्योंकि बालोतरा के अंदर सर्वाधिक जो कार्य होता है वो कार्य होता है बड़ी बड़ी मिलें बनी हुई है, प्लास्टिक का कार्य, प्लास्टिक का भी होता है, जो बड़ी बड़ी मिलें होती है, और यहाँ पर जो चमड़ा उद्योग भी लगी है। तो चमड़ा उद्योग या प्लास्टिक उद्योग होने के बाद जो वेस्ट कचरा बचता है, जो वेस्ट कचरा बचता है वो कचरा इस नदी के पानी के अंदर आ जाता है। इसके बाद में और इसके बाद में बालोतरा के बाद में लवणता भी पाई जाती है, मतलब खारे खारे झीलें भी पाई जाती है। उसके बाद उसके बाद मेन रीजन यही है, मेन रीजन यही है क्योंकि इसके जो बालोतरा के बालोतरा के जो जो लूनी नदी है, इस लूनी लूनी नदी के आसपास यहाँ पर जो स, क्या लगी है, बड़ी बड़ी मिलें लगी है, और मिलों का जो गंदा पानी है, मिलों का जो गंदा पानी है जिसके अंदर प्लास्टिक व्लास्टिक जो सब कुछ आता है वो आकर इस नदी के अंदर मिल जाता है, जिसके कारण इस नदी के पानी में क्या आ जाती है, कमी हो जाती, पानी के अंदर क्या क्या हो जाती है, नमी आ जाती है, और उसके बाद में ये क्या हो जाती है, खारी हो जाती है। बहुत भी रीजन है। और आगे रीजन है कि मतलब इसके आसपास जो झीलें भी पड़ती है, खारी नदी, खारे पानी की झीलें भी है, पचपदरा और आग और भी यहाँ पर जो खारी पानी की झील बाड़मेर के अंदर पाई जाती है, उस झीलों का पानी भी कहा जाता है कि उसके अंदर लवणता ज़्यादा पाई जाती है, इस कारण इसके अंदर लवणता आ जाती है, उस झीलों की इसके अंदर लवणता आ जाती है। उसके बाद में अगर कहा जाता है, एक और प्रश्न पूछा जाता है, एक और प्रश्न, एक और प्रश्न पूछा जाता है कि नागपाड़, नागपाड़ में वर्षा अधिक हो जाने के कारण बाढ़ की संभावना कहाँ पर है? बाढ़, बाढ़, बाढ़ की संभावना कहाँ पर है? सम, सॉरी, संभावना, समभा, भावना कहाँ पर है? तो कहाँ पर है? बालोतरा में। अगर नागपाड़ के अंदर जो सर्वाधिक, ऐसा ही डिटो प्रश्न पूछा गया है, अगर नागपाड़ अजमेर के अंदर सर्वाधिक वर्षा हो जाती है तो किस स्थान पर बाढ़ आने की सर्वाधिक संभावना है? तो बालोतरा के अंदर है। कहाँ पर है? बालोतरा के अंदर, क्योंकि बालोतरा इस नदी के नीचे यानी पेचे पर स्थित है, पेटे पर स्थित है। उससे आगे हम बात करते हैं, उससे आगे बात करते हैं, उससे आगे बात करते हैं इसकी सहायक नदियाँ। अब यहाँ पर लूनी नदी समाप्त हो जाए, उसके बाद इसकी सहायक नदियों के बारे में बात करते हैं। सहायक नदियाँ, हम कौन कौन सी सहायक नदियाँ पढ़ेंगे, कौन कौन सी सहायक नदियाँ पढ़ेंगे, कौन कौन सी पढ़ेंगे, कौन कौन सी पढ़ेंगे? जो जड़ी, जवाई, खारी, बांडी, सुकड़ी, जोजड़ी, एक और भी है छ जाई, छगाई, और उसके बाद में लीलड़ी, लीलड़ी, उसके बाद छुकड़ी, छुकड़ी, सुकड़ी, छुकड़ी, लीलड़ी, छुकड़ी, खारी, छुकड़ी, खारी। तो ये थी हमारी लूनी नदी को जो सहायक नदियाँ, जोजड़ी, खारी, जोजड़ी, जोजड़ी, जवाई, उसके बाद खारी, बांडी, सुकड़ी, सगाई, लीलड़ी और सुकड़ी, सुकड़ी, सुकड़ी। तो ये लूनी नदी की सहायक नदियाँ है जिसके ऊपर हम विस्तार से बात करेंगे, जिसके ऊपर हम विस्तार से बात करेंगे। तो सर्वप्रथम जिस सहायक नदी के ऊपर बात करते हैं जिसका नाम है जवाई नदी, जोजड़ी, जोजड़ी नदी। जो जोजड़ी नदी कहाँ से निकलती है? जोजड़ी नदी निकलती है हमारी सहा सहायक नदियाँ, सहायक उद्गम कहाँ से, कौन सी नदी है? पहले जिसका नाम है जोजड़ी नदी। जोजड़ी नदी, जोजड़ी नदी कहाँ पर निकलती है? जोजड़ी नदी का उद्गम स्थल कहाँ से होता है? जोजड़ी नदी का उद्गम स्थल होता है सर पोटलू। पोटलू कहाँ पर पड़ता है? पाली के अंदर पड़ता है। पोटलू कहाँ पर पड़ता है? पाली के अंदर पड़ता है। और लूनी की एकमात्र सहायक नदी, लूनी की, लूनी की एक मात्र मात्र सहायक नदी जो यहाँ पर एक पॉइंट लगा के लिखो, जो दाईं ओर से मिलती है। एक पॉइंट है लूनी की एकमात्र सहायक नदी जो दाईं ओर से मिलती है। दूसरा पॉइंट यहाँ पर लगाओ कि जिसका जिसका उद्गम मैदानी भाग से होता है, पहाड़ी से नहीं होता, मैदानी भाग से होता है। क्या होता है? मैदानी भाग से। लूनी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम स्थल कहाँ से होता है सर? मैदानी भाग से होता है, मैदानी भाग से होता है। जिसका क्या नाम है? जिसका नाम है, जिसका नाम है जोजड़ी नदी, जोजड़ी नदी, जोजड़ी नदी। और इसका विलय हमने बात की थी, विलय होता है, विलय होता है, विलय होता है सर इसका खे खेजड़ली, खेजड़ली, खेजड़ली कहाँ पर होता है? जोधपुर के अंदर इसका क्या हो जाता है सर? विलय हो जाता है। ये थी हमारी कौन सी नदी? जोजड़ी नदी। उद्गम पाटुला लूनी की एकमात्र सहायक नदी जो बाईं ओर से दाईं ओर से आती है, दाईं ओर से मिलने वाली लूनी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम स्थल पाटुड़ा से होता है। उसके बाद में बात करें कि जिसका उद्गम होता है मैदानी भाग से होता है, यानी पहाड़ियों से न होकर इसका उद्गम मैदानी भाग से होता है। उससे आगे हमारी नदी आती है जिस नदी का नाम है बांडी नदी। कौन सी नदी है? बांडी, बांडी नदी, बांडी नदी, बांडी नदी, बांडी नदी। बाढ़ हेतु प्रसिद्ध है, बाढ़ हेतु प्रसिद्ध पूछा गया, बाढ़ हेतु प्रसिद्ध नदी, इसका इसका नाम क्या पड़ा? बांडी नदी पड़ गया, बांडी, बाढ़, बाढ़ी नदी, बांडी नदी, बांडी नदी, बांडी नदी, बांडी नदी बाढ़ हेतु प्रसिद्ध है। इसका उद्गम हिमावास से होता है। पालिसी लाखेर पाली के पास लूनी में विलय हो जाती है। एक इस हेमावास से, हेमावास पाली से उदय होता है, हिमावास पाली से उदय, और इस पर एक बांध बना है, हेमावास बांध बना हुआ है, हेमावास बांध। यही इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है। हेमावास पाली, हेमावास पाली, हेमावास पाली से ये नदी निकलती है।
उसके बाद बात करते हैं जवाई नदी पर। जवाही नदी, जवाई नदी का उद्गम स्थल कहाँ से होता है? हमने बात की गो गोरिया पहाड़ी कहाँ पर पड़ती है? गोरिया पहाड़ी सर पाली के अंदर पड़ती है, पाली के अंदर पड़ती है। गोरिया पहाड़ी पाली के अंदर पड़ती है, बाड़मेर के अंदर इसका विलय हो जाता है। ये इस पर एक जवाई बांध बना है जिसे मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं। क्या कहते हैं? मारवाड़ का अमृत अमृत सरोवर कहते हैं। और इसकी एक सहायक नदी है, जिस सहायक नदी का नाम है खारी नदी। कौन सी नदी है? खारी नदी। इसकी सहायक नदी है जिसका नाम है खारी नदी, खारी नदी। तो ये थी हमारी लूनी नदी। आशा करता हूँ कि लूनी नदी आपको अच्छे से समझ में आई होगी, अच्छे से समझ में आई होगी। और ये लूनी की सहायक नदी है जिसके ऊपर भी हम विस्तार से बात बात कर ली हमने। इसकी खारी नदी सहायक नदी है जवाई नदी की। उसके बाद में बात करी सागी नदी। सागी नदी हमने बात की जसवंतपुरा की पहाड़िया से निकलती है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपने हमारे YouTube channel को यानी आपके अपने परिवार की सदस्यता नहीं ली, नहीं ली हो तो नीचे लाल कलर का बटन दिया है, उसके ऊपर दबाकर अपने सदस्य परिवार की सदस्यता ले लें। आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे कल नई वीडियो के साथ, नए जोश के साथ, नए उत्साह के साथ। राम राम, जय हिंद।